सो गुड मॉर्निंग गाइस तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 13 जुलाई के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में सरकार ने किस दिन को संविधान हत्या दिवस के रूप में घोषित किया है? तो आंसर होगा 25 जून को। तो अभी केंद्र सरकार ने 25 जून को संविधान हत्या दिवस के रूप में घोषित किया है। एक्चुअली में आपको याद होगा 25 जून 1975 1975 को देश में 21 महीनों के लिए इमरजेंसी लगाई गई थी। उस समय जो तत्कालीन प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी, उन्होंने उस समय इमरजेंसी लगाई थी। उस समय प्रेसिडेंट कौन थे? फखरुद्दीन अली अहमद थे। और इसी कारण से अभी जो वर्तमान में जो केंद्र सरकार है, बीजेपी की सरकार है, अभी उन्होंने 25 जून को संविधान हत्या दिवस के रूप में इसे घोषित किया है। अच्छा, अगर हम लोग बात करते हैं कि हमारे संविधान में कितने प्रकार की इमरजेंसियों का जिक्र है, तो तीन प्रकार की मैं बताता हूं शॉर्ट में आपको। एक नेशनल इमरजेंसी है, अगर बाहरी आक्रमण, युद्ध या देश के अंदर कलह या बड़ी आपदा आने पर ये नेशनल इमरजेंसी लगाई जाती है और इसका उल्लेख हमारे संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन थ्री फिफ्टी टू में है। उसी तरह से राज्य आपातकाल या राष्ट्रपति शासन की अगर बात करें तो जब राज्य सरकारें संवैधानिक प्रावधान का पालन नहीं करती है तो राष्ट्रपति राज्य सरकार को अपने नियंत्रण में ले लेते हैं और इसी को राष्ट्रपति शासन कहते हैं। इसका उल्लेख अनुच्छेद यानी कि आर्टिकल 356 में है। और एक वित्तीय आपातकाल होता है जब देश की आर्थिक मंदी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, सरकार के पास देश चलाने के लिए पर्याप्त पैसा नहीं होता है, तब वित्तीय आपातकाल लगाया जा सकता है और इसका उल्लेख संविधान के अनुच्छेद 360 360 में है। अच्छा, ये तो हम मना रहे हैं बिल्कुल नया दिवस, अब से हम मनाना शुरू करेंगे 25 जून को ये संविधान हत्या दिवस। वैसे एक संविधान दिवस तो हम हर साल मनाते हैं, वो कब मनाते हैं? 26 नवंबर को मनाते हैं, याद रखना। अब देखो यहाँ पे हम दिवस की बात करें और दिवस भी कौन सा है जो हम पहली बार मनाना शुरू कर रहे हैं, तो ये इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम की दृष्टि से, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और आपको इसी तरह के कुछ और इंपॉर्टेंट डेज में यहाँ पे रिवाइज कराऊंगा। ये वो दिवस होंगे जो अभी कुछ समय पहले ही हमने मनाने शुरू किए हैं, तो बिल्कुल ध्यान से सुनना आप लोग। देखो जैसे कि अभी अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस इसी साल हमने मनाना शुरू किया 11 जून को। अंतर्राष्ट्रीय आलू दिवस 30 मई को, ये भी नया दिवस है। विश्व फुटबॉल दिवस 25 मई को नया दिवस है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 24 मई को अंतर्राष्ट्रीय मरखोर दिवस के रूप में घोषित किया, ये भी अभी मनाना शुरू किया। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में 26 नवंबर को विश्व सतत परिवहन दिवस के रूप में घोषित किया था। राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस 5 अक्टूबर, इस्लामोफोबिया दिवस 15 मार्च, मैत्री दिवस 6 दिसंबर, महामारी की तैयारी का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 27 दिसंबर, राष्ट्रीय startup day, national startup day 16 जनवरी, पराक्रम दिवस 23 जनवरी, वीर बाल दिवस 26 दिसंबर, विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस 14 अगस्त को, जनजातीय जनजातीय गौरव दिवस 15 नवंबर, भाला फेंक दिवस 7 अगस्त, अंतर्राष्ट्रीय महिला न्यायाधीश दिवस 10 मार्च, राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस 23 अगस्त, और अंतर्राष्ट्रीय देखभाल एवं सहायता दिवस 29 अक्टूबर, अंतर्राष्ट्रीय बायोस्फीयर रिजर्व दिवस 3 नवंबर को और हैदराबाद मुक्ति दिवस 17 सितंबर। तो यहाँ पे लगभग मैंने 20 दिवस आपको ये रिवाइज कराई और ये सारे के सारे वो दिवस हैं जो भी हाल ही में या कुछ एक आध साल में हमने मनाने शुरू किए हैं, तो ये आप ध्यान में रखेंगे। हम अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बने हैं? तो आंसर होगा गुरमीत सिंह संधावालिया। तो अभी जस्टिस गुरमीत सिंह संधावालिया को मध्य प्रदेश हाईकोर्ट का चीफ जस्टिस नियुक्त किया गया है। आपको याद होगा अभी हम लोगों ने पढ़ा था, अभी तक जो मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में एक्टिंग चीफ जस्टिस कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश हुआ करते थे शील नागू, उनको भी पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट में चीफ जस्टिस बनाया गया था, आपको याद है? और उसके बाद संजीव सचदेव को मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में एक्टिंग चीफ जस्टिस बनाया गया था। पर अब मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में परमानेंट चीफ जस्टिस आ गए हैं गुरमीत सिंह संधावालिया। देखो, एक्टिंग चीफ जस्टिस का मतलब होता है जब तक यहाँ पे कोई परमानेंट अपॉइंट नहीं हो जाते हैं तब तक आपको काम संभालना है। तो अभी सिर्फ आप गुरमीत सिंह संधावालिया का नाम याद रखेंगे। बाकी ऑप्शन में देखो, हमने कहा शील नागू ये अभी पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट में नए चीफ जस्टिस बने। और विद्युत रंजन सारंगी के बारे में भी हमने पढ़ा था, झारखंड हाईकोर्ट में चीफ जस्टिस बने और इसी साल विजय बिश्नोई गुवाहाटी हाईकोर्ट में चीफ जस्टिस बने थे। देखो, हाईकोर्ट के बारे में बात करें तो इसका उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में है? आर्टिकल 214 से लेकर आर्टिकल 231 तक। और हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस को शपथ दिलाते हैं राज्य के जो गवर्नर होते हैं। तो यहाँ पे गुरमीत सिंह संधावालिया को किसने शपथ दिलाई होगी, जो मध्य प्रदेश के गवर्नर है, और वो कौन है? मंगूभाई छगनभाई पटेल। और इनकी नियुक्ति प्रेसिडेंट के द्वारा की जाती है आर्टिकल 217 के अनुसार। और अगर बात करें हाईकोर्ट में पहली महिला जज कौन रही हमारे? अन्ना चांडी रही थी केरल हाईकोर्ट में। और हाईकोर्ट में पहली महिला चीफ जस्टिस लीला सेठ रही थी हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट से। और हाईकोर्ट किस अनुच्छेद के तहत रिट जारी करता है? तो आर्टिकल 226। और सुप्रीम कोर्ट किसके तहत? तो आर्टिकल 32। तो ये पॉइंट्स आप ध्यान में रखना। अब एक होमवर्क प्रश्न आपके लिए है कि अभी पाकिस्तान के किसी भी हाईकोर्ट में अभी पहली महिला चीफ जस्टिस बनी है, पहली महिला चीफ जस्टिस का नाम आपसे पूछ रहा हूं मैं। ये प्रश्न मैंने आपको कल ही के, ही के वीडियो में बताया था, इसीलिए प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूं। उत्तर दीजिए, हम अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी जुलाई 2024 में पिच ब्लैक अभ्यास का आयोजन ये कहां पे किया गया? तो आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। तो एक्सरसाइज का नाम पिच ब्लैक है, ये एक बहुराष्ट्रीय अभ्यास है, मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है। 12 जुलाई को भी ये शुरू हुआ और ये 2 अगस्त 2024 तक चलेगा। इसमें 20 देश हिस्सा ले रहे हैं, जिसमें भारत भी एक है। भारत की तरफ से सुखोई 30 एम के आई लड़ाकू विमानों ने हिस्सा लिया है। और ये जो एक्सरसाइज है ये हर 2 साल में होता है। कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में। अच्छा, वैसे भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में भी कोई एक्सरसाइज होती है क्या?
एक ऑस्ट्रा हिंद नाम से एक्सरसाइज होती है और एक ऑस इंडेक्स नाम की एक्सरसाइज भी भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में होती है। चलो मैं आपको ऑस्ट्रेलिया ले चलता हूँ। ये रहा मैप में ऑस्ट्रेलिया। कैपिटल होती है कैनबेरा, करेंसी ऑस्ट्रेलियन डॉलर और प्रधानमंत्री एंथनी एल्बनीज अभी बने हैं। ऑस्ट्रेलिया भी ये विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है, कॉन्टिनेंट है। और ग्रेट बैरियर रीफ ये कहाँ पर स्थित है? ऑस्ट्रेलिया में ही। ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि का देश भी कहते हैं। और यहाँ की जो सबसे लंबी पर्वतमाला है वो है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज। विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति मैंने आपको बताई दिया, ग्रेट बैरियर रीफ है। और यहीं पे आपको डाउन्स घास के मैदान मिल जाएंगे, गिब्सन मरुस्थल आपको यहीं पे मिल जाएगा। अच्छा, क्वाड देशों के साथ जो मिलकर के हम एक एक्सरसाइज करते हैं तो उसमें भारत और ऑस्ट्रेलिया भी है। वो एक्सरसाइज का नाम है मालाबार एक्सरसाइज। और क्वाड देश में आपको पता है चार देश आते हैं, भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका। और देखो मिलिट्री एक्सरसाइज वाला प्रश्न है, तो 2024 के सारे मिलिट्री एक्सरसाइज एक बार फिर मैं आपको रिवाइज कराऊंगा, लेकिन यहाँ पे नहीं, एक आगे एक और एक्सरसाइज वाला प्रश्न हम पढ़ेंगे, वहां पे करवाऊंगा। तो अभी हम अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं दुनिया का सबसे बड़ा रामायण मंदिर ये कहाँ पे बनाया जा रहा है? तो आंसर होगा बिहार में। अच्छा, वैसे तो ये क्वेश्चन मैं आपको पहले भी पढ़ा चुका हूँ और कई बार मैं आपको रिवाइज भी करवा चुका हूँ, पर ये एक बार फिर से न्यूज में है, एक बार फिर से चर्चा में है। क्यों? क्योंकि अभी इसका पहला फेज पहला पूरा हो चुका है, अब इसका दूसरा चरण शुरू, अब इसका दूसरा चरण शुरू होगा, इसीलिए तो याद रखना ये दुनिया का सबसे बड़ा रामायण मंदिर होगा जिसका नाम है विराट रामायण मंदिर। कहां पर? ईस्ट चंपारण बिहार में। 2025 तक बन जाएगा ये। और ये जो हमारे अयोध्या में जो राम मंदिर बना है अभी, ये उससे भी तीन गुना बड़ा होगा। इसकी लंबाई की बात करोगे तो 108 फुट है, हाइट इसकी 270 फुट है। कॉस्ट कितनी आने वाली है? 500 करोड़ रुपए लगभग आने वाली है। और इसमें दुनिया का सबसे बड़ा शिवालिंग होगा, 33 फुट ऊंचा, और 22 छोटे छोटे मंदिर या गर्भगृह आप कह दो वो होंगे, 12 इसमें शिखर होंगे, और उनमें जो सबसे सबसे ऊंचा शिखर है वो 270 फुट ऊंचा, और जो सबसे ऊंचा शिखर होगा वो 270 फुट ऊंचा होगा। अच्छा, अभी जो रामलला वाला जो अयोध्या में जो मंदिर बना है उसकी बात कर लें तो दो प्रश्न आप याद रखें वहां से कि राम मंदिर के वास्तुकार कौन है? चंद्रकांत सोमपुरा है, और जो मूर्तिकार है उनका नाम क्या है? अरुण योगीराज है। बाकी आप बिहार से जानते ही हो, कैपिटल पटना होती है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार है और गवर्नर राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर हैं। तो ध्यान रखना ये। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मलाला दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 12 जुलाई को। तो हर साल 12 जुलाई को मलाला यूसुफजई के जन्मदिन पर अंतर्राष्ट्रीय मलाला दिवस के रूप में मनाया जाता है। आपको पता है 2012 में पाकिस्तान में महिला शिक्षा पर तालिबान के प्रतिबंधों का विरोध करने पर उन्हें गोली मार दी गई थी, और लेकिन वो जिंदा बच गई। फिर 2014 में उन्हें नोबेल शांति पुरस्कार मिला था। 17 साल की उम्र में उनको ये नोबेल पीस प्राइज मिला था, और इस तरह से हम कहते हैं कि नोबेल पुरस्कार पाने वाली वो सबसे कम उम्र की महिला है। और आपको याद हो तो 2014 में ही मलाला यूसुफजई के साथ में एक और भारतीय हैं जिनको नोबेल शांति पुरस्कार मिला था। क्या नाम है उनका? उनका नाम है कैलाश सत्यार्थी। वैसे मलाला यूसुफजई की जो ऑटोबायोग्राफी है उसका नाम I am Malala है और 2015 में उनके सम्मान में एक क्षुद्र ग्रह एस्टेरॉयड का नाम भी रखा गया था। तो 12 जुलाई को ये एक मलाला दिवस हो गया और 12 जुलाई को ही वर्ल्ड पेपर बैग डे भी होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब जुलाई में कौन कौन से डेज हम मना चुके हैं, चलो एक बार फिर से रिवाइज करते हैं। एक जुलाई को नेशनल डॉक्टर डे हो गया, जीएसटी डे हो गया, नेशनल चार्टर्ड अकाउंट्स डे हो गया। दो जुलाई को वर्ल्ड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डे, खेल पत्रकार दिवस और वर्ल्ड यूएफओ डे हो गया। तीन जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस, international plastic bag free day हो गया। और छह जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस, कोऑपरेटिव डे। छह जुलाई को वर्ल्ड जूनोसिस डे, दस जुलाई को नेशनल फिश फार्मर डे, राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस। ग्यारह जुलाई को जुलाई का सबसे important day world population day मनाया था। और अब ये बारह जुलाई को एक तो अंतर्राष्ट्रीय मलाला दिवस और एक वर्ल्ड पेपर बैग डे के रूप में मनाया। तो ये आपको ध्यान में रखने हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। और गाइस सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में स्टडी ग्रुप में एक बार इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। बाकी पीडीएफ की बात रही वो आपको मिल जाएगी अपने टेलीग्राम चैनल पे, उसे आप ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अभी अगला प्रश्न देखते हैं फिर। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में बागवानी श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ राज्य का कृषि नेतृत्व पुरस्कार 2024 किसे मिला है? तो आंसर होगा नागालैंड को। तो अभी पंद्रहवें कृषि नेतृत्व पुरस्कार नई दिल्ली में दिए गए और इसके लिए एक कमेटी भी बनी थी, सदाशिवम कमेटी, और इसने बताया कि किस राज्य को किस श्रेणी में कौन सा पुरस्कार देना है। तो अलग अलग कैटेगरीज है, मतलब जैसे कि कृषि राज्य में, बागवानी में, खाद्य प्रसंस्करण यानी कि फूड प्रोसेसिंग में, पशुपालन में, नवाचार यानी कि इनोवेशन में। तो किसे दिया गया मैं आपको सारे बता दूं। एक कृषि राज्य का तो पहले मैं आपको प्रश्न भी बता चुका हूँ, महाराष्ट्र को मिला था, याद होगा आपको। अभी बागवानी का हमने देखा नागालैंड को मिला। उसी तरह से खाद्य प्रसंस्करण के मामले में हिमाचल प्रदेश को, पशुपालन में हरियाणा और नवाचार में जम्मू कश्मीर को मिला। और नागालैंड के स्टैटिक की बात करें तो कैपिटल कोहिमा है, मुख्यमंत्री है नेफ्यू रियो, गवर्नर हैं ला गणेशन और हॉर्नबिल फेस्टिवल यहीं पे मनाया जाता है नागालैंड में ही। तो ध्यान रखना ये। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में विश्व का पहला वॉइस असिस्टेंट मोशी ये किस देश की एआई कंपनी ने लॉन्च किया? तो आंसर होगा फ्रांस। तो मोशी ये एक नया एआई वॉइस असिस्टेंट है जो रियल टाइम में लोगों से बात कर सकता है। इसे फ्रांस की एआई कंपनी क्यूताई ने बनाया है और इसे बिना इंटरनेट के भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। अच्छा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कल का वीडियो अगर आपने देखा होगा तो अभी तक जितने भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से प्रश्न बने हैं सारे मैंने आपको रिवाइज कराए थे। लगभग 30-40 प्रश्न हमने उसमें रिवाइज करे थे। तो आज मैं आपको रिवाइज नहीं कराऊंगा, लेकिन उसी में से दो चार प्रश्न मैं आपसे पूछ लेता हूं ताकि पता चलेगा कि आप में से किस किस ने कल का वीडियो बिल्कुल ध्यान से सुना है। तो एक प्रश्न तो ये बताओ कि अभी दुनिया की पहली एआई स्पोक पर्सन प्रवक्ता, इसको अभी यूक्रेन ने लॉन्च किया है, उसका नाम क्या है? एक आप बताओ अभी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने किस नाम से अपना पहला AI powered digital health promoter launch किया? भारत की पहली एआई फिल्म का नाम क्या है? भारत की पहली एआई सॉफ्टवेयर इंजीनियर का नाम क्या है? और भारत की पहली एआई सिटी कौन सी बनेगी? ये चार पांच प्रश्न पूछे, इनके उत्तर दीजिए। हम अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में बिरलेस्टिक 2024 संयुक्त सैन्य अभ्यास ये कहाँ पे हुआ? तो आंसर होगा कजाकिस्तान। तो एक्सरसाइज का नाम बिरलेस्टिक 2024 एक्सरसाइज है। ये मध्य एशियाई देशों के बीच होने वाला एक अभ्यास है। इसमें पांच सेंट्रल एशियन कंट्रीज ने हिस्सा लिया। कौन-कौन? अजरबैजान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान और ताजिकिस्तान। तुर्कमेनिस्तान ने इसमें हिस्सा नहीं लिया, वो शामिल नहीं है इसमें, याद रखना। कहाँ पे हुआ? कजाकिस्तान में। अच्छा, वैसे सेंट्रल एशियन कंट्रीज के साथ भारत भी एक्सरसाइज करता है, जैसे दो तीन मैं आपको बताऊं। एक काजिंद एक्सरसाइज हम करते हैं, किसके साथ? कजाकिस्तान के साथ। डस्टलिक एक्सरसाइज हम करते हैं उज्बेकिस्तान के साथ, और खंजर एक्सरसाइज ये किर्गिस्तान के साथ करते हैं। अभी आपको याद होगा कजाकिस्तान की कैपिटल अस्ताना होती है और यहीं पे शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन को ये इस साल होस्ट कर रहा है। सबसे बड़ा लैंडलॉक कंट्री यही तो है कजाकिस्तान। चलो अभी 2024 के इंपॉर्टेंट मिलिट्री एक्सरसाइज मैंने आपको रिवाइज करवाने के लिए कहा था, तो तैयार हो जाओ। देखो, इस साल का पहला एक्सरसाइज था डेजर्ट साइक्लोन, भारत और यूएई के बीच में हुआ था, ये राजस्थान के थार रेगिस्तान में। सहयोग काजन एक्सरसाइज भारत जापान के तटरक्षक बलों के बीच में हुआ, ये चेन्नई में। अयुथ्या एक्सरसाइज भारत और थाईलैंड के बीच में हुआ, पहली बार हुआ, नया एक्सरसाइज है। साइक्लोन एक्सरसाइज का दूसरा संस्करण हुआ भारत और इजिप्ट के बीच में, इजिप्ट में ही। और खंजर एक्सरसाइज भारत और किर्गिस्तान के बीच में हुआ हिमाचल प्रदेश के बकलोह में। Steadfast defender exercise NATO ने आयोजन किया। Desert Knight exercise Bharat France और यूएई के बीच में हुआ, ये अरब सागर के ऊपर। उसके अलावा सदा तनसीक एक्सरसाइज भारत सऊदी अरब के बीच में हुआ, ये राजस्थान के बीकानेर में। वायु शक्ति एक्सरसाइज इंडियन एयरफोर्स ने इसका आयोजन किया, पोखरण राजस्थान में हुआ। मिलन एक्सरसाइज भारतीय नौसेना ने इसका आयोजन किया, 50 से ज़्यादा देशों ने हिस्सा लिया, कहाँ? विशाखापत्तनम। दोस्ती एक्सरसाइज भारत मालदीव और श्रीलंका के बीच में हुआ, ये मालदीव में। और समुद्र लक्ष्मण एक्सरसाइज भारत और मलेशिया के बीच में हुआ, ये विशाखापत्तनम में। सी डिफेंडर एक्सरसाइज भारत और अमेरिका के तटरक्षक बलों के बीच में हुआ, अंडमान निकोबार के पोर्ट ब्लेयर में। कटलेस एक्सप्रेस एक्सरसाइज इसमें लगभग 16 देशों ने हिस्सा लिया। भारत के आईएनएस तीर ने भी हिस्सा लिया। कहाँ? पोर्ट विक्टोरिया सेशल्स। सेशल्स के साथ भी हमने एक अलग से एक्सरसाइज किया था, लिमिती एक्सरसाइज। कहाँ? सेशल्स में ही। टाइगर ट्रैम्प एक्सरसाइज भारत और अमेरिका के बीच में हुआ। कहाँ? भारत के पूर्वी समुद्री तट पर। ये ट्राई सर्विक्स एक्सरसाइज है, मतलब दोनों देशों की तीनों सेनाएं, जल सेना, थल सेना और वायु सेना ने हिस्सा लिया। Gagan Shakti exercise Indian air force ने आयोजन किया। ये लगभग दस दिनों तक चला था भारत के अलग अलग स्थानों पर। धर्मा गार्जियन भारत और जापान के बीच में हुआ ये राजस्थान में। डस्टलिक एक्सरसाइज भारत और उज्बेक भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में हुआ ये उज्बेकिस्तान में भी। सागर कवच एक्सरसाइज, इसमें भारत के सभी जो समुद्री सुरक्षा एजेंसियां हैं उन्होंने हिस्सा लिया था ये। और विक्टस हेज की बात करेंगे तो अंतरिक्ष में पहली बार युद्ध अभ्यास कराने की घोषणा की थी किसने? अमेरिका की स्पेस फोर्स ने, और इसका नाम रखा विक्टस हेज। पूर्वी लहर अभ्यास भारतीय नौसेना ने आयोजन किया भारत के पूर्वी समुद्री तट पर। गगन स्ट्राइक सेकंड भारतीय सेना और वायुसेना ने इसका आयोजन किया था पंजाब में। शक्ति एक्सरसाइज भारत और फ्रांस के बीच में हुआ मेघालय के उमरोई में। तारकश एक्सरसाइज भारत और अमेरिका के बीच में हुआ ये कोलकाता में। रेड फ्लैग एक्सरसाइज ये एक बहुसैन्य अभ्यास है, बहुत सारे देशों ने हिस्सा लिया, भारत ने भी हिस्सा लिया। भारत की तरफ से राफेल विमान ने। और कहाँ पे हुआ? ये अमेरिका के अलास्का में हुआ। इसी तरह से अभी रिमपैक एक्सरसाइज भी हुआ था, rim of the Pacific exercise. ये दुनिया का सबसे बड़ा इंटरनेशनल मैरीटाइम एक्सरसाइज है। अमेरिका मल्टीलेटरल एक्सरसाइज है, बहुत सारे देश हिस्सा लेते हैं। भारत ने भी हिस्सा लिया। भारत की तरफ से आईएनएस शिवालिक गया था। कहाँ हुआ? अमेरिका के हवाई द्वीप पे। जिमेक्स एक्सरसाइज भारत और जापान के बीच में हुआ ये जापान में। और तरंग शक्ति एक्सरसाइज ये होगा, ये हमारी इंडियन एयरफोर्स इसका आयोजन करेगी, लगभग दस देश इसमें हिस्सा लेंगे। और अभी फिक्स नहीं है कब होगा, लेकिन होने वाला है, अगस्त तक हो जाएगा। तो याद रखना ये सारी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइजेज हैं। अभी अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन परिषद का 132वां सत्र कहाँ पर आयोजित हुआ? तो आंसर होगा लंदन में। तो अभी अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन की परिषद का, काउंसिल का 132वां सत्र अभी लंदन में आयोजित हुआ है। और यहीं पर भारत ने वैश्विक समुद्री चर्चा का नेतृत्व भी किया है। देखो, इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो स्थापना होती है 1948 में। इसका मुख्यालय हेडक्वार्टर लंदन यूके में ही है। आप जानते हो एक वर्ल्ड मैरीटाइम डे होता है, अंतर्राष्ट्रीय समुद्री दिवस, ये सितंबर के लास्ट थर्सडे को मनाया जाता है। और एक नेशनल मैरीटाइम डे जो हम मनाते हैं, राष्ट्रीय समुद्री दिवस, वो हर साल पाँच अप्रैल को मनाते हैं।
और आपको बता दूं कि इसी साल, या यूं कहूं कि लास्ट ईयर के बिल्कुल लास्ट में दिसंबर 2023 में भारत को 2024 और 25 के लिए फिर से अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन का हेड चुना गया। और मैं आपको बता दूं कि पिछले साल के आखिरी महीने में यानी कि दिसंबर 2023 में भारत को 2024-25 के लिए फिर से अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के लिए चुना गया। अभी ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए? कीर स्टार्मर बन गए। और ब्रिटेन में ही पहली महिला वित्त मंत्री अभी बनी है जिनका नाम है राहल रीव्स। और ब्रिटेन में जो भारतीय मूल की संस्कृति मंत्री बनाई गई है उनका नाम है लीसा नंदी। पौंड स्टर्लिंग वहां की करेंसी होती है, ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में संयुक्त राष्ट्र के द्वारा जारी वर्ल्ड प्रोस्पेक्ट्स 2024 रिपोर्ट के अनुसार भारत की आबादी में 2060 के बाद कितने प्रतिशत की कमी आएगी? तो आंसर होगा 12 प्रतिशत। तो अभी 11 जुलाई को हमने जो वर्ल्ड पॉपुलेशन डे मनाया था उसी मौके पर यूनाइटेड नेशन ने वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्ट्स 2024 नाम से एक रिपोर्ट जारी की। और इस रिपोर्ट के अनुसार भारत की जनसंख्या 2060 के दशक की शुरुआत में लगभग 1.7 बिलियन तक पहुंचने का अनुमान है और 2060 के बाद देश की आबादी में 12 प्रतिशत की कमी आएगी। और आप कह सकते हो भारत पूरी शताब्दी के दौरान दुनिया में सबसे ज्यादा आबादी वाला देश बना रहेगा। तो ये पॉइंट इस रिपोर्ट्स में बताए गए, ये आप ध्यान में रखेंगे। बाकी यूनाइटेड नेशन की बात करें, स्थापना होती है 24 अक्टूबर 1945 में, न्यूयॉर्क में इसका मुख्यालय है और इसके अध्यक्ष कौन है? एंटोनियो गुतेरस। तो गाइज ये था आज का आपका Current Affairs का सेशन। उम्मीद करूंगा सेशन पसंद आया होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर कीजिएगा। पीडीएफ के बारे में मैंने आपको बता दिया, टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। चलो अभी कल के Current Affairs का क्विक रिवीजन मैं आपको करा दूं, फिर हम सेशन एंड करते हैं। तो यहाँ पे हम 12 जुलाई के इंपॉर्टेंट Current Affairs का क्विक रिवीजन कर रहे हैं। पहला प्रश्न आपसे पूछा, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया? 11 जुलाई को। फिर पूछा, न्यूज़ चैनल्स की सबसे बड़ी संस्था है एनबीडीए, मतलब news broadcasters and digital association, इसके अध्यक्ष कौन बने? रजत शर्मा। फिर पूछा, कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन का पांचवा सदस्य कौन सा बना? बांग्लादेश। फिर पूछा, दुनिया की पहली मिस एआई कौन बनी है? केंजा लेली। और पाकिस्तान में किसी हाईकोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस कौन बनी? आलिया नीलम। फिर पूछा, वेलनेस ब्रांड है हुप, उसमें निवेशक और ब्रांड एम्बेसडर बनी है पीवी सिंधु। फिर पूछा, British Grand Prix Formula One race को किसने जीता? लुइस हैमिल्टन ने। फिर पूछा, किसने पहली बार एरियन सिक्स रॉकेट को सफलतापूर्वक लॉन्च किया? तो आंसर होगा यूरोपियन यूनियन ने। और बिम्स्टेक विदेश मंत्रियों की बैठक कहाँ पे हुई अभी? नई दिल्ली में। और आखिरी प्रश्न पूछा कि दसवां ब्रिक्स संसदीय मंच कहाँ पे शुरू होगा? तो रशिया के सेंट पीटर्सबर्ग में। चलो अभी कल अभी कल का होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल की वीडियो में पूछा, किसे भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ट्राई का सचिव बनाया गया? तो आंसर होगा अतुल कुमार चौधरी को। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।